बिहार के इस लोकसभा सीट से सिर्फ एक बार हुई मुस्लिम प्रत्याशी की जीत। जानिए बेगूसराय लोकसभा सीट का राजनीतिक समीकरण। बिहार के बेगूसराय सीट का चुनावी इतिहास काफी दिलचस्प है। यहाँ सिर्फ एक बार ही मुस्लिम प्रत्याशी की जीत हुई, वो भी भाजपा ने इस कैंडिडेट को समर्थन दिया था। उसके बाद इन्होंने जीत हासिल की थी। बेगूसराय जिले के बारे में बता दें कि ये गंगा के उत्तरी किनारे पर स्थित है। साल 1972 में ये अस्तित्व में आया था और यहाँ सिमरिया जैसे तीर्थ स्थान है। वहीं यहाँ के विशाल कांवड़ झील प्रवासी पक्षियों का ठिकाना रहा है। ये जिला मुंगेर प्रमंडल के अंतर्गत आता है। वहीं इसकी सीमा राजधानी पटना से भी जुड़ती है। इसे वामपंथी राजनीति के केंद्र के रूप में देखा जाता है। बेगूसराय के इतिहास की बात करें तो भागलपुर के नवाब की बेगम को यहाँ के सिमरिया का तट काफी पसंद हुआ करता था। वो हर साल यहाँ आती थी और इसके साथ ही गंगा के तट पर एक महीने के लिए प्रवास करती थी। उनके रुकने के स्थान को सराय कहा जाता था। मान्यताओं के अनुसार बेगम और सराय को मिलाकर इसे बेगम सराय कहा जाने लगा और उसके बाद इस जगह का नाम बेगूसराय पड़ा। रामधारी सिंह दिनकर का जन्म बेगूसराय में ही हुआ था और इसके अलावा बिहार के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह भी बेगूसराय के ही रहने वाले थे। उन्होंने नमक सत्याग्रह में महात्मा गांधी के साथ महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। साल 2024 में बेगूसराय का विकास कार्य जारी। साल 2024 में बेगूसराय का विकास कार्य जारी है। यहाँ कई तरह की योजनाओं पर काम किया जा रहा है। हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी ने यहाँ पहुंचकर एक लाख बासठ हजार करोड़ रुपए से अधिक की योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया है। यहाँ एक दशमलव छह दो लाख करोड़ रुपए की लागत से कई तेल और गैस परियोजनाओं का उद्घाटन हुआ है। केंद्र सरकार ने केजी बेसिन से फर्स्ट ऑयल देश को समर्पित किया। यहाँ ओएनजीसी कृष्णा गोदावरी गहरे पानी परियोजना से पहले कच्चे तेल के टैंकर को हरी झंडी दिखाया गया। केसी बेसिन से फर्स्ट ऑयल को निकालना एक बड़ी उपलब्धि है। मालूम हो कि बाढ़ यहाँ की बड़ी परेशानी है, इस कारण ये यहाँ का चुनावी मुद्दा भी है। अब तक किसका रहा इस क्षेत्र पर दबदबा? बिहार का बेगूसराय सीट काफी चर्चा में है क्योंकि यहाँ से बीजेपी के नेता केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह सांसद है। उन्होंने पिछले चुनाव में सीपीआई के टिकट पर उतरे कन्हैया कुमार को हराया था। इस तरह उन्होंने कम्युनिस्टों के गढ़ कहे जाने वाले इलाके में भगवा झंडा को लहराया था और भाजपा के खाते में जीत दर्ज की थी। गिरिराज सिंह ने चार लाख से अधिक वोट के अंतर से कन्हैया कुमार को हराया। आपको बता दें कि कन्हैया कुमार को कांग्रेस और आरजेडी का समर्थन प्राप्त था और इस सीट का चुनावी इतिहास काफी अहम है। साल 1977 और 1988 को छोड़कर यहाँ साल 1999 तक कांग्रेस और वामपंथियों का दबदबा हुआ करता था। साल 2004 में यहाँ पहली बार समाजवादी की एंट्री हुई।
इसके साथ ही जदयू के ललन सिंह ने चुनाव में जीत हासिल की। साल 2014 में यहाँ पहली बार भाजपा में कमल खिलाया था। भाजपा के टिकट से भोला सिंह की जीत हुई और उसके बाद साल 2019 में भाजपा से गिरिराज सिंह ने अपनी जीत हासिल की। मोनाजिर हसन एकमात्र मुस्लिम उम्मीदवार है, जिन्होंने इस सीट से जीत हासिल की थी। इन्होंने साल 2009 के चुनाव में जदयू के टिकट पर चुनाव लड़ा था और इन्हें भाजपा का समर्थन था। साल 2024 के चुनाव पर टिकी सभी की नज़र। साल 2024 का लोकसभा चुनाव बेगूसराय लोकसभा सीट के लिए काफ़ी अहम है। इस सीट पर भूमिहारों की संख्या करीब चार लाख पचहत्तर हज़ार है, जबकि मुसलमानों की जनसंख्या दो लाख पाँच हज़ार है। कुर्मी कुशवाहा की संख्या दो लाख और यादवों की जनसंख्या करीब एक लाख पाँच हज़ार। जातीय समीकरण के अनुसार यहाँ की राजनीति भूमिहारों के आसपास घूमती है। पिछले नौ लोकसभा चुनावों में जीत इसी समाज के उम्मीदवारों ने दर्ज की थी, लेकिन इनकी पार्टियाँ अलग अलग रही है। यहाँ आठ बार कांग्रेस, दो बार भाजपा, दो बार जदयू, एक बार कम्युनिस्ट, एक बार राष्ट्रीय जनता दल और निर्दलीय की भी जीत हुई है। इस कारण साल 2024 के चुनाव में किस पार्टी की जीत होती है, ये देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। अभी के लिए इतना ही। अब जाते जाते हम आपके लिए एक सवाल छोड़ जाते हैं। आपके अनुसार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा बेगूसराय में योजनाओं की शुरुआत करना भाजपा के लिए कितना फ़ायदेमंद होगा? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएँ। धन्यवाद।